जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का GURUJI WORLD EXAM STUDY platform में। दोस्तों, अब तक की सबसे सुपरफास्ट वीडियो यानी 20 मिनट में 50 ऐसे महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को देखेंगे। सबसे तेज ये वीडियो रहेगी और मैं कहूँगा कि ऑल चैप्टर को हमने समाहित कर लिया है। तो चलिएगा पहले क्वेश्चन से आगाज करेंगे। हिंदी के सभी चैप्टर का हम धुआं धुआँ करेंगे। पहला क्वेश्चन चार ऑप्शंस के साथ, और मैं हर बहन हर भाई हर गृहिणी से कहना चाहूंगा कि 50 में कम से कम हिंदी अच्छी आए आपकी, तो आपका जो स्कोर होना चाहिए वो 28 का होना चाहिए। एक से अधिक वर्णों के मेल को क्या कहा जाता है, ये हिंदी में पूछा जाता है। कहता है कि वो बता दीजिएगा कि एक से अधिक वर्ण जब मिलते हैं तो उनको क्या कहा जाता है, तो उनको व्यंजन कहा जाता है, क्योंकि व्यंजन कभी भी बिना स्वर के मिल नहीं सकता, बन नहीं सकता। इनकी संख्या होती है कितनी भैया, होती है 33 होती है, और अगर स्वरों की संख्या बात करें तो 11 होती है, और वर्ण की या अक्षर की बात करें तो हिंदी में होती है 52। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है सेकेंड नंबर, निम्नलिखित में से अंतस्थ व्यंजन कौन सा है? जब अंतस्थ व्यंजन की बात करें दोस्तों, क्या है अंतस्थ व्यंजन निम्नलिखित में कौन सा होगा? तो चार अंतस्थ व्यंजन होते हैं, एक या, एक रा और एक ला और एक वा होता है, जिसमें वा दिख रहा है आपको, इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है फोर नंबर। फोर नंबर आपको बताना है, कहता है कि जिस समास में पूर्व पद गौण तथा उत्तर पद प्रधान हो उसे कौन सा समास कहा जाता है? अरे भैया पूर्व पद गौण हो, अरे पूर्व पद तो प्रधान नहीं है ना, उत्तर पद प्रधान है ना, तो मैं कह-, कहता हूं दोस्तों कि तत्पुरुष समास हो जाएगा। हिंदी में अगर पूछा जाए समास कितने प्रकार के होते हैं, तो समास के जो प्रकार होते हैं वो छह होते हैं। और द्विगु समास को, आ, की बात अगर करी जाए तो इसमें संख्यावाची पद प्रधान होता है, इसमें कोई भी पद प्रधान नहीं होता, इसमें दोनों पद प्रधान होते हैं। और अगर पूछा जाए कि समास कैसे बनता है तो समास बनता है शब्दों के मेल से, आंसर डी होगा। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन सा ऊष्म व्यंजन है? सब कुछ बताऊंगा और सबसे सुपरफास्ट भी होगा। ऐसा भी नहीं है कि क्वेश्चन का आंसर टिक मार दिया और आगे बढ़ गए, ये भी नहीं मैं करता हूं। आइए, इसलिए सब्सक्राइब कर लो। अगर देश की नंबर वन हिंदी आपको रोजाना 8 बजे पढ़नी है तो मैं कहता हूं कि हर बहन हर भाई देश की नंबर वन हिंदी से जरूर जुड़िएगा, दिल से जुड़िएगा। हम हिंदी हैं, हम हिंदुस्तानी हैं। आइए क्वेश्चन नंबर फोर, फोर की बात करें तो दोस्तों ऊष्म व्यंजन होते हैं आपके चार, जैसे यारा लावा अंतस्थ होता है, ऐसे ही आपके सा, ये वाला सा, एक ये वाला सा और एक ये हा, तो यहां पर क्या हो जाएगा, ऊष्म व्यंजन ऑप्शन नंबर ए होगा। अगला, जो शब्द दो वाक्यांशों, शब्दों और वाक्यों को जोड़ने का कार्य करते हैं उनके लिए हम कौन सा ऑप्शन लॉक करेंगे दोस्तों? हम कहते हैं कि जब वाक्यांश को या पदों को या वाक्यों को जोड़ दो तो वो क्या होंगे भैया, एक या एक से अधिक चीजें जुड़ती हैं तो हम उनको समुच्चय बोधक की श्रेणी में लेते हैं। इस चीज को आप याद रखिएगा दोस्तों, क्या इस चीज को आप याद रखेंगे यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी होगा। अंगुली का तद्भव रूप क्या होता है? अंगुली का तद्भव रूप क्या होता है? कमेंट कीजिएगा। अब देखो, अंगुली पूछा है ना, इसमें क्या दिक्कत है? अंगुली एक तत्सम रूप है, अंगुली एक तत्सम रूप है, लेकिन इसका अगर हम तद्भव रूप देखते हैं दोस्तों तो वो हमारा उंगली हो जाता है। हम ऑलरेडी यही चीज कहते हैं कि हमारी उंगली में चोट लग गई, हमारी उंगली में ये दर्द हो रहा है ना, लेकिन होता क्या है, ये तत्सम होता है। सेवन नंबर, समास कहते हैं, समास किसको कहा जाता है? समास कहा जाता है शब्दों के मेल को कहा जाता है, अक्षर के मेल को दोस्तों कहा जाता है संधि, और समास को कहा जाता है शब्दों का मेल कहा जाता है, इसलिए समास के लिए हम ऑप्शन नंबर ए टिक करेंगे। अगला, क्रिया विशेषण एक भेद है। भैया तुरंत सब्सक्राइब कर लें, अगर फेफड़ा फट रहे हैं तो आप तक कुछ ना कुछ पहुंच रहा है। क्रिया विशेषण के भेद कितने, यानी क्रिया विशेषण एक भेद है, क्रिया विशेषण का क्या भेद होगा, क्रिया विशेषण से क्या संबंध है? अव्यय का है, विशेषण का है, या फिर निपात का है, या समापिका का है? मैं कहता हूं अव्यय का हो जाएगा दोस्तों, एक प्रकार का हो जाएगा। यानी अव्यय वो होता है जो लिंग वचन के अनुसार बदलता नहीं है। लिंग बदल दो, वचन बदल दो, कर्ता बदल दो, बदलेगा ही नहीं दोस्तों, कुछ भी करो कभी बदले ना, वो अव्यय है। अगला, गणेश का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? सुधांशु, कुबेर, एकदंत, सुधाकर। यहां पर दोस्तों आपको बताना है। अगर मैं आपसे कह देता हूं, ध्यान दो, अगर मैं आपसे ये कह देता हूं कि सुधाकर का अर्थ क्या होता है, तो आप ये कहोगे कि सुधाकर को तो चंद्रमा कहा जाता है। अगर मैं आपसे कह देता हूं दोस्तों सुधांशु का अर्थ क्या होता है, सुधांशु को दोस्तों कहा जाता है, वो भी चंद्रमा कहा जाता है। और अगर मैं कुबेर, तो कुबेर तो है ही एक दंत दयावंत है ना, इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर सी। इहलोक का विपरीतार्थक सारे चैप्टर मिलेंगे, ऑल चैप्टर का mock test. Question number ten कहता है इहलोक का विपरीतार्थक शब्द बता दो, तो इहलोक का कहा जाता है परलोक, ऑप्शन नंबर डी। इसमें व्याख्या करने की बात है नहीं। उपकार का क्या हो जाएगा तुरंत बता दो कमेंट करके, अपकार होगा। एक क्वेश्चन लेते हैं, लोकोक्ति से भी लिया है। आए थे हरि भजन को ओटने लगे कपास, आए थे हरि भजन करने के लिए और भैया ओटने लगे कपास। लोकोक्ति का सही अर्थ बता दो। ऑप्शन ए कहता साधुओं की संगति छोड़ देना, ऑप्शन बी कहता वांछित कार्य को छोड़कर अन्य कार्य में लग जाओ, भक्ति छोड़कर व्यापार करने लग जाओ, गृहस्थी के झंझट में फंस जाओ। अब लोकोक्ति का मतलब यह तो है नहीं कि भजन से ही संबंधित हो। हाँ, लोकोक्ति का मतलब यहां पर इनडायरेक्टली कह रहा है कि कार्य तो अच्छा करने के लिए आए थे लेकिन अन्य कार्य में लग गए, हरि भजन करने आए थे लेकिन ओटने लगे कपास, तो इसलिए ऑप्शन बी हो जाएगा।
बारह नंबर कहता है निम्नलिखित में कौन सा कमल का पर्यायवाची नहीं है? देखो भैया, कुवलय होता है, अंबुज होता है, दुनिया के जितने भी जा वाले शब्द होते हैं, जलज, पंकज, नीरज, धीरज, तोयज, बारिज, ये सब कमल के हैं। राजीव होता है, अगर दुनिया के जा वाले कमल होते हैं तो दुनिया, ये भी सच है कि दा वाले वो होते हैं बादल। तो जलद देखिए है, जलद ये बादल होता है, इसलिए यहाँ पर बादल का पर्यायवाची जलद है, यही नहीं है पूछा था, ऑप्शन नंबर सी होगा। जो अव्यय वाक्य में किसी शब्द के साथ लगकर विशेष बल प्रदान करते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? बड़ा अच्छा प्रश्न है कि अगर कोई वाक्य के साथ लग जाए वो क्या है? देखो विशेष बल, अब जब भी बल होता है तो बल का प्रयोग केवल निपात में, तुमको यहीं रुकना पड़ेगा, तुमको कल ही जाना पड़ेगा, ये ही वर्ड है ना, जब तक मैं आ जाऊँ तब तक तुम यहीं खड़े रहना। याद ये रखना है दोस्तों, जब कोई वाक्य में बल देकर कहा जाए तो वहाँ पर निपात का प्रयोग होता है। क्वेश्चन नंबर चौदह बहुत इंटरेस्टिंग है, हिंदी वर्णमाला में ऊष्म व्यंजन कौन से हैं? वीडियो को लाइक दिल से करना अगर करना, वरना आप ऐसे ही देखते रहो, प्यार ही आपका काफी है। हिंदी वर्णमाला में ऊष्म व्यंजन कौन से हैं? तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कि अब देखिए चाचा जा आते हैं, ये तालव्य हैं, ये आते हैं आपके मूर्धन्य हैं, ये आते हैं आपके दंत हैं, ये आप आते हैं आपके ऊष्म हैं। हमसे ऊष्म व्यंजन पूछा है तो ऊष्म हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। जो व्याकरण जानता है उसके लिए एक शब्द क्या होगा? अरे व्याकरण जो जानता है वो व्याकरणविद हो सकता है, लेकिन कभी नहीं होगा, कभी भी ऑप्शन नंबर सी मत लगाना। जो व्याकरण करता है, जो व्याकरण जानता है वो वैयाकरण होगा। दोस्तों इसको व्यक्ति की संज्ञा दी जाती है। सोलह नंबर, कृदंत प्रत्यय किन शब्दों के साथ जुड़ते हैं? प्रत्यय क्या है? जो पीछे जुड़ता है, किसके शब्द के पीछे जुड़ता है। कितने प्रकार के होते हैं दोस्तों प्रत्यय? ये होते हैं दो प्रकार के, एक होता है कृदंत और एक होता है तद्धित। कृदंत प्रत्यय क्रा से कृदंत, क्रा से क्रिया, ये आपको याद रखना है। तो आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। बोलो अगला क्वेश्चन, जो युद्ध में स्थिर रहता हो उसके लिए क्या होगा? इस क्वेश्चन का आंसर युद्ध स्थविर, युधिष्ठिर, युद्ध थिरक, युद्धस्थाई। क्वेश्चन नंबर सत्रह, आंसर ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन अठारह नंबर है, कमाल के समान नयन में कौन सा समास होगा? अगर मैं कह दूँ कमा, कमल, कमल, कमाल नहीं, सॉरी, कमल के समान। अब देखो कमल के समान होगा तो मतलब कमल नयन, यही तो शब्द है, इसी को तोड़ के इसको लिख दिया। अच्छा, नयन का मतलब होता है आँख होता है। अब जब नयन का मतलब आँख है तो आँख किस तरीके की, कि कमल के समान, और कमल के समान अगर नयन है तो यह बताओ विशेषता है, विशेषता है तो तुलना है, और तुलना है तो विशेषण है, और विशेषण है तो कर्मधारय है। इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर सी।
आँखों में गड़ना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? दोस्तों बहुत अच्छा प्रश्न है। आँखों में गड़ना, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा कि कोई चीज अगर आँखों में गड़ रही है तो मैं कहता हूँ कि वो दोस्तों है कि मन में खटक रही है। क्या है वो? मन में खटक रही है। आंसर ऑप्शन नंबर बी। अब देखो कोई चीज आँखों को सुहाती है, कोई चीज नहीं सुहाती है, तो मन में जो चीज खटकती है वो आँखों को यहां पर आँखों में गड़ रही है। उन्मूलन का विलोम क्या होगा? अब उन्मूलन का मतलब होता है टू डिस्ट्रॉय। क्या होता है? टू डिस्ट्रॉय होता है। इंग्लिश में अगर मैं बात कर लेता हूं, खत्म करना। एकदम से मैं कह देता हूं दोस्तों, इसको रुइंड कर दो, है ना, बिल्कुल एबॉलिश कर दो, उन्मूलन कर दो। पेड़ खड़ा है, पेड़ को काट दो, तो मतलब उन्मूलन हो गया। इसी उन्मूलन का विलोम होता है रोपण। आंसर हो जाएगा सी, संश्लेषण का विश्लेषण। अवमूल्यन का क्या होगा? कमेंट कीजिएगा फटाफट। अगला क्वेश्चन इक्कीस, शुद्ध वर्तनी वाला शब्द आपको बताना है। चार ऑप्शंस दिए हैं, शुद्ध वर्तनी आपको बताना है। देखो कवित्री को कभी भी कवित्री नहीं लिखा जाता है, हमेशा कवयित्री लिखा जाता है। क्या लिखा जाता है? कवयित्री। तदोपरांत को कभी भी तदुपरांत लिखा जाएगा, तदो कोई चीज होती ही नहीं है। पूजनीय में हमेशा पूजनीय होता है, कभी भी पूज्य कभी लिखना ही मत। अंत्याक्षरी ही इस क्वेश्चन का आंसर सही होगा, नहीं तो गलती से अगर कोई मेरा भाई कोई बहन ऑप्शन नंबर बी मार रहा है तो मैं कहना चाहूँगा अगर बी सोच रहे हो तो कभी भी गलती से भी मत मारना, क्योंकि पूजनीय हमेशा लेटर में हम लोग यही लिखते हैं और जो हमेशा गलत लिख, लिख के आए हैं। बताओ कभी भी आपने सुना है, लेकिन यही लिखते आए और वो गलत लिखते आए हैं। आंसर हमारा ऑप्शन नंबर ए ही सही है। अगला क्वेश्चन, अच्छा अगर आपको एनसीईआरटी की बात कर लो या गूगल, बहुत से बच्चे कहेंगे सर नहीं मैं, मैं तो नहीं मानूँगा, मैं तो पूजनीय मारूँगा, तो मैं तो इतना ही कहूँगा आपसे, या तो मान लो या तो सर्च कर लो, है ना, दिल से जुड़ो, बिल्कुल बहुत बढ़िया, गलत तो पढ़ा नहीं सकता। बाईस नंबर, बंदर का तत्सम रूप क्या है? बंदर की मैं बात कर लेता हूं तो बंदर का तत्सम रूप होगा, मैं कहता हूं बंदर, बानर हो जाएगा। अब बंदर का जब बानर हो जाएगा तो ये तत्सम क्या होता है? तत्सम होता है जो हमारा एक क्या होता है, संस्कृत का शब्द होता है। अगला बाजाल, ये, ये बाजाल नहीं होगा, बा, हाँ कह सकते हो बाजाल, सही सही है शब्द, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा इसका संधि विच्छेद पूछा है, चलो बताओ बाजाल का सही संधि विच्छेद क्या होगा? दो क्वेश्चन बनेंगे, एक तो बनेगा कि सही संधि कौन सी होगी, संधि हो जाएगी व्यंजन संधि हो जाएगी। क्यों? क्योंकि इसमें बाक धन जाल आ रहा है और जब बाक आ रहा तो हलंत है और बाक धन जाल ऑप्शन नंबर ए लॉक हो जाएगा। अगला, बैठे से बगैर बैगार भली, एक लोकोक्ति एक कहावत है, बैठे से बैगार भली, कहावत का सही अर्थ क्या होगा? हम ऑप्शन नंबर ए की बात करें, बैगार की आदत होना, बैठे बैठे बेगार होती है, निरर्थक से कमलाभ का काम अच्छा है या बैगार की आदत ना डालना। मैं कहता हूं दोस्तों निरर्थक से कमलाभ का काम अच्छा है, बैठे से बैगार भली। अगला, यारा लावा व्यंजन को क्या कहा जाता है? तो यारा लावा व्यंजन को कहा जाता है अंतस्थ व्यंजन। इनकी संख्या होती है पूरी चार, इनकी भी संख्या पूरी चार। स्पर्श व्यंजन होते हैं कितने?
पूरे 25 होते हैं। क्या मैं कहता हूं? बिल्कुल दोस्तों 25 होते हैं। अगला, करपट का तद्भव रूप क्या होगा? अरे तो मतलब कंफर्म है कि करपट जो है संस्कृत है, संस्कृत शब्द होगा। मतलब इसका अगर तद, तद्भव देखा जाए तो यह होता है कपड़ा, और कपड़ा तो मतलब ऑप्शन नंबर डी। अगला, निम्नलिखित में से सकर्मक क्रिया बता दो। सकर्मक क्रिया का कॉन्सेप्ट समझ लो, सा माने होता है सहित। क्या होता है? सा माने होता है सहित और कर्म माने होता है कर्म। जहां पर कर्म साथ में हो, कर्म सहित हो। जैसे जैसे कहता बालक खिलौना पाकर हंसता, हंसना कोई कर्म है नहीं। पक्षी आकाश में उड़ते हैं, कोई कर्म है क्या? पक्षी कोई कर्म कर रहे हैं? नहीं दोस्तों। बालिका निबंध लिख रही है मंदाक, सोना कोई कर्म नहीं। हाँ, बालिका निबंध लिख रही है, यहां पर कर्म हो रहा है, इसलिए राइट आंसर बी होगा। 28, नाक का बाल होने का मुहावरा क्या होगा? इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? नाक का बाल होना। अब देखो इस क्वेश्चन में बहुत से बच्चे गलत करेंगे, क्यों करेंगे मैं बताता हूं। अब जो नाक का बाल है यह बताओ, बहुत से बच्चे कहेंगे कि यह कष्ट देना होना चाहिए, मैं तो बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी के साथ जा रहा हूं, यही कहोगे आप लोग, लेकिन गलती मत करना। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा अधिक प्रिय होना। अच्छा, कभी आपने ये देखा होगा नाक में बाल है और आपने क्या कभी तलवार लेके या कभी आपने उस, उसके साथ लड़ाई की है क्या? अरे भैया वो नाक में बाल है, मतलब तुम्हारे घर में बैठा है, तुम्हारे घर में बैठा है, उसका बाल बाका नहीं कर सकते, इसलिए अधिक प्रिय है। जब अधिक प्रिय तो उसको एक अच्छी जगह दी जाती है, इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर बी हो जाएगा। कवित्री का सही रूप क्या होगा? शुद्ध वर्तनी क्या होगी? कवित्री का संशोधित रूप क्या है? तो कवयित्री है, और कवयित्री का मतलब है ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। मैं कहता हूं बिल्कुल कवि वाला कभी मत मारना। अगला, निम्नलिखित में से कौन सा रात्रि का पर्यायवाची यहां पर रात्रि का पर्यायवाची नहीं है? रात्रि का पर्यायवाची में निशी, विभावरी, समीर, रजनी। समीर कैसे आ जाएगा? समीर तो दोस्तों वायु का होता है, वायु का होता है जिसको हवा कहा जाता है, और जब हवा है तो वायु समीर एक ही चीजें हैं। इकतीस देखिए, निम्नलिखित में किस वाक्य में सकर्मक क्रिया है? सकर्मक का मतलब फिर वही जहां पर कर्म है। हमने कहा हंसना कोई कर्म नहीं, मैंने कहा अगर टहलना कोई कर्म नहीं, मैंने कहा दौड़ना कोई कर्म नहीं। बच्चे छत पर क्या कर रहे हैं? पतंग उड़ा रहे हैं, हाँ बिल्कुल कर्म है। तो जब कोई कार्य कर रहे होते हैं तो वहां पर कर्म है। शब्द अन्वय का बहुत बार पूछा गया एग्जाम में, शब्द अन्वय का सही संधि विच्छेद क्या होगा? मैंने नीचे टेलीग्राम की लिंक दे दी है, टेलीग्राम को जरूर यहां पर ज्वाइन कर लें। शब्द अन्वय का सही संधि विच्छेद क्या होता है? तो अनुधन अय बराबर अन्वय, ऑप्शन नंबर ए जाएगा स्वर संधि के साथ। कलेजे पर सांप लौटना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? दुखी होना, ईर्ष्या से जल उठना, दुश्मनी निकालना, दीनता प्रकट करना। कलेजे पर सांप लौटेगा तो क्या होगा? ईर्ष्या से जल जाओगे, इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर बी होगा। अगला, यथारुचि में समास कौन सा है? यथारुचि दोस्तों, यथारुचि मैं कहता हूं यथारुचि में अगर देखा जाए आ, वो आप देखते हो कि अगर संधि विच्छेद करोगे तो क्या हो जाएगा? यथा और धन रुचि। और दुनिया का अगर कोई भी, दुनिया का कोई भी अगर उपसर्ग आ जाए, ध्यान दीजिएगा, उपसर्ग आ जाए तो उस शब्द के आगे उपसर्ग लगा है तो अव्ययी भाव समास हो जाएगा। अव्ययी भाव समास की क्या पहचान? जिसमें प्रथम पद हो प्रधान। अव्ययी भाव की क्या पहचान? जिसमें प्रथम पद हो प्रधान। अगला, स्थावर का विलोम सौ से ज्यादा बार पूछा गया क्वेश्चन है। स्थावर का विलोम होता है जंगम होता है, इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर डी। नीचे दिए गए विकल्पों में से तत्सम शब्द का चयन कीजिए। तत्सम शब्द वो होता है जो संस्कृत का होता है। जिस तरीके से आप गेहूं की बात करते हो गोधूम होता है, गोबर की बात करते हो गो, गोमय होता है, और कपड़ा की बात करते हो करपट होता है, आग की बात करते हो अग्नि होता है, इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर बी। निम्नलिखित में किस शब्द में गुण संधि है? गुण संधि किसमें होगी? गुण संधि उसी में होगी। गुण संधि की ट्रिक नोट कर लीजिएगा। संधि की अगर मैं बात करता हूं, दुनिया में कोई शब्द आए तो बीच वाले अक्षर पर अगर कोई एक मात्रा हो, ध्यान दीजिएगा, बीच वाले अक्षर पर एक मात्रा हो तो तुरंत लॉक कर दीजिए। बीच वाला अक्षर ढूंढो, चार ऑप्शंस में एक मात्रा है। आप कहोगे सर ऑप्शन नंबर डी, मैं कहता हूं जी हाँ। अगर और, और एग्जाम्पल देख लो तो सुरेश, और एग्जाम्पल देख लो तो मुनेश, बीच वाला अक्षर पर देखो ऐसी मात्रा है, देखो बा के ऊपर एक मात्रा लगी हुई है वाली, बिल्कुल सही बात है दोस्तों। देवेंद्र हुआ, मुनेंद्र हुआ, मुनेश हुआ, सुरेश हुआ, महेश हुआ, राकेश हुआ, दिनेश हुआ, है ना, निमेश हुआ, जितने भी ऐसे शब्द हैं उनके ऊपर एक मात्रा ए की हो या एक मात्रा कुछ भी ओ की है, होनी एक मात्रा चाहिए। अगला, उत्पत्ति के आधार पर अगर पूछा जाए क्या कि उत्पत्ति के आधार पर, उत्पत्ति के आधार पर शब्द के भेद होते हैं चार, तत्सम तद्भव देशज विदेशज। क्या? तत्सम तद्भव देशज विदेशज, ये आपको चार याद रखना है, टी टी डी वी। संस्कृत के ऐसे शब्द जिसमें, जिसे हम ज्यों का त्यों प्रयोग में लाते हैं, जैसा का तैसा प्रयोग में हम ले, लेकर आते हैं, वो तत्सम कहलाते हैं, ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित में रूढ़ शब्द कौन सा है? रूढ़ शब्द की क्या ट्रिक है? रूढ़ शब्द जितना छोटा है उतना ही छोटा आंसर होगा। अब आप कहोगे सर ये भी ट्रिक है, मैं कहता हूं दो ट्रिक बताऊंगा। जितना छोटा है ये उतना छोटा आंसर होगा, पहले ट्रिक। दूसरा, उसका संधि विच्छेद नहीं हो सकता। देख लो, संधि विच्छेद नहीं हो सकता, पादन सु हो सकता है नहीं। अगला, शब्द रचना के आधार पर बताइए कौन सा शब्द योग रूढ़ है। योग रूढ़ की ट्रिक क्या है? तो मैं कहता हूं योग रूढ़ की ट्रिक लिखो, लिखो। योग रूढ़ की ट्रिक वही है जो दुनिया में बहुब्री समास है। बहुब्री समास, जलज कुशल बिन में पवित्र, जलज हो जाएगा। जलज अर्थात जो जल में उगता है, कीचड़ में उगता है, अर्थात कमल की बात है, आंसर डी होगा। समास भी यहां पर बहुब्री और योग रूढ़ भी हो जाए। निम्नलिखित में रूढ़ होगा, बोले सर आपने तो बताया था कि सबसे छोटा हो।
लेकिन यहाँ तो तीनों ऑप्शंस में कहीं कहीं तीन ऑप्शंस दिए। तो मैंने कहा दूसरी ट्रिक लगा लो, जिसका संधि विच्छेद ना हो, जिसका संधि विच्छेद ना हो, जो योगरूढ़ ना हो, जो बहुब्री ना हो, तो आप कहोगे सर कैसे? मैंने कहा देखो, मैंने कहा वैभव हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। मैंने कहा जा जा वाले तो ये सब कमल है ना, ये जा, कमल, पंकज, नीरज, मलयज, धीरज है ना, ये सब जा, और ये कमल है तो कमल का मतलब ये बहुब्री समास, बहुब्री है तो योग रूढ़ हो जाएगा। याद ये रखो कि वैभव का मतलब वैधन भव कर दोगे तो भी संधि विच्छेद नहीं होगा, मतलब जो टुकड़ों में ना बटे। आइए, परीक्षा शब्द निम्नलिखित वर्गों में से किसमें आता है? तो परीक्षा आता है दोस्तों संस्कृत के अंतर्गत आता है, ये तत्सम रूपी है। मजिस्ट्रेट शब्द कैसा है? मजिस्ट्रेट शब्द हमारे यहाँ का तो है नहीं, मतलब क्या है? बाहर का है, और बाहर का है तो ये विदेशज हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, इंग्लिश शब्द है। निम्नलिखित में कौन सा शब्द क्या है? कौन सा शब्द देशज है? अब देशज शब्द वो होगा जो हम हमें पता ही नहीं कहां से आया है। लोटा हुआ, बाल्टी हुआ, चिमटा हुआ, फुकनी हुआ, है ना, फुनगी हुआ, करकर हुआ, मरमर हुआ, चरचर हुआ, खिड़की हुआ, खिचड़ी हुआ, है ना, जूता हुआ, ये सब क्या है? ये सब दोस्तों आपके देशज शब्द है जिनकी उत्पत्ति का कोई पता नहीं। योग रूढ़ शब्द कौन सा है? पीला, घुड़सवार, लंबोदर, नाक। हमने कहा योग रूढ़ की क्या पहचान? जो बहुब्री हो। अब इनमें छांटो बहुब्री कौन सी है, कौन सा है? अब देखो बहुब्री है, हमारा ऑप्शन नंबर सी है, इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर सी। निम्नलिखित में कौन सा यौगिक शब्द है? अब आ जाइए यौगिक की ट्रिक, तो इसकी ट्रिक हमने रूढ़ में क्या देखा था? सबसे छोटा, तो रूढ़ यहां पर क्या हो जाएगा? रूढ़ यहां पर क्या हो जाएगा? या उसका संधि विच्छेद ना कर पाओ। अब यौगिक इसका उल्टा होता है, मतलब यौगिक की ट्रिक है जिसका संधि विच्छेद कर लो, जिसका संधि हो जाए वो यौगिक है, और जिसका संधि ना हो वो हमारा क्या है? रूढ़ है। जिसका हो जाए वो यौगिक है। अब बताओ किसका किसका हो जाएगा? ये भी आपका रूढ़ है, ये भी रूढ़ है, ये भी रूढ़ है, इसका हो जाएगा विद्याधनालय, ऑप्शन नंबर सी। प्रयोग की दृष्टि से सूक्ष्म अंतर व्यक्त करने वाले शब्द क्या कहलाते हैं? जो सूक्ष्म अंतर व्यक्त करते हैं दोस्तों उनको कहा जाता है, लगभग लगभग वो समान होते हैं, समानार्थक कहा जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। यौगिक शब्द कौन सा होगा? फिर से दिमाग लगाओ, जिसका संधि विच्छेद हो जाए, जो टूट जाए, जलज योगरूढ़ हो जाएगा, दिन रूढ़ हो जाएगा, पंकज फिर योग रूढ़ हो जाएगा, पाठशाला पाठ धनशाला, इसका संधि विच्छेद हो गया। और आज का इस वीडियो का अंतिम प्रश्न देख रहे हो, मैंने क्या बोला? मैंने कहा 20 मिनट, तो हमने यहां पर क्या पहले ही बोल दिया था कि हाँ सर 20 मिनट तो 20 मिनट। मैं जो कहता हूं मुझे नहीं पता था ये वीडियो कितने में जाएगी, बताओ आप ही बताओ, मैं जीरो सेकेंड से शुरू कर रहा हूं, मुझे पता था क्या मुझे, लेकिन ये पूरा कंफर्म रहता है, मुझे ये पूरा भरोसा रहता है अपने ऊपर और आप, आपके ऊपर कि मैं जो कंटेंट पढ़ाऊंगा इतने समय में कंप्लीट करूंगा, इतने क्वेश्चन कराऊंगा, उससे एक मिनट ज्यादा नहीं। आंसर हमारा क्या हो जाएगा दोस्तों यौगिक शब्द के लिए? तो आप कमेंट करके बताइए, यौगिक शब्द के लिए कमेंट करके बताइए। तो ये क्वेश्चन है इसी वीडियो का, लगभग लगभग सेम है, उनचास नंबर, तो कमेंट कीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम, इंकलाब जिंदाबाद। टेलीग्राम को सर्च करने के लिए आप सर्च करिएगा G U R U J I की space W O R L D, ऐसा लोगो मिलेगा, टिक मिलेगा। सब्सक्राइब करने के लिए धन्यवाद। आप किस शहर से हैं, किस जिले से हैं, कहां से हैं, किस गांव से हैं, अपना जिला कमेंट।